तो हमने कुछ ऐसी ट्रेन्स देखी होंगी, कुछ ऐसी, कुछ ऐसी, या फिर कुछ ऐसी। बड़ी अजीब सी नहीं लग रही हैं ये? हमारे यहाँ तो प्रबल लिखा होता है या सिलीगुड़ी लिखा होता है, ऐसे कुछ इंजन्स होते हैं जो कि कुछ वैगन्स को खींच रहे होते हैं, को काफ़ी हैवी मस्कुलर से लग रहे होते हैं। बट ये कैसी ये प्लास्टिक की लग रही हैं, या इनकी जो नोज़ है कितनी लंबी है, क्या है ये? इनको हम कहते हैं मैगलेव ट्रेन्स। इनके एरोडायनेमिक्स हमारे यहाँ की कन्वेंशनल ट्रेन्स या नॉर्मल कन्वेंशनल ट्रेन से डिफरेंट देखने को मिल रहे हैं। इनको हम मैगलेव ट्रेन्स कहते हैं या कॉमनली हम इनको बुलेट ट्रेन्स भी कहते हैं। कुछ खासियत है इनकी, इसलिए आज हम इनको देखने जा रहे हैं, समझने जा रहे हैं, सीखने जा रहे हैं, या इनके बारे में कुछ थोड़ा बहुत हम जानने जा रहे हैं, जिससे कि हमें पता चलेगा कि अच्छा ये कैसे हमारी ट्रेन से अलग हैं। हमारे यहाँ की ट्रेन्स तो सौ, डेढ़ सौ मैक्सिमम, बट ये कैसे चार सौ, पाँच सौ, छः सौ। नेक्स्ट हम रिकॉर्ड देखते हैं। जो फर्स्ट ट्रेन यहाँ पर थी जर्मनी में, जैसा कि इन्वेंट हुआ था या खोजा गया था, वहाँ के साइंटिस्ट ने, वहाँ के इंजीनियर्स ने बनाई थी, जिसकी स्पीड हालांकि ये ज़्यादा नहीं लग रही होगी, 90 किलोमीटर्स पर आवर, जो कि शायद हमारे यहाँ की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन की हाफ होगी मे बी। बट जैसे जैसे हम देख रहे हैं कि यहाँ रिसर्चेस बढ़ती चली जा रही हैं, बढ़ती चली जा रही हैं, और यहाँ पर हमने देखा कि 2015 में जो टेस्टिंग हुई है, जापान ने की है, उसने 603 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को गेन किया है। It means कुछ तो बात है, क्योंकि हवा में एरोप्लेन का उड़ना और 700-800 की स्पीड पाना इज़ अ डिफरेंट केस, और ज़मीन पर, ग्राउंड पर इस स्पीड को अटेन करना is a different task, it's entirely different. ये क्या है, कैसे है, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं और समझते हैं कि क्यों ये ट्रेन्स स्पेशल बन जाती हैं, ये बुलेट ट्रेन्स, ये maglev trains स्पेशल बन जाती हैं, क्योंकि इन्होंने इतनी स्पीड को गेन किया है, अचीव किया है। आगे देखते हैं। तो प्रोसेस एक होता है हमारा इन ट्रेन्स के पीछे। इससे पहले तो हमको ये पता होना चाहिए कि इन ट्रेन्स को प्रॉपरली हम क्या बोल रहे हैं तब से, मैगलेव। तो ये जो मैगलेव है ये यहीं से ही आया है, मैग्नेटिक से मैग चुरा लिया, लेविटेशन से एल ई वी चुरा लिया, और दोनों को जोड़ करके हमने मैग्नेटिक लेविटेशन को मैगलेव में कन्वर्ट कर दिया। ये एक ऐसा फिनोमिनन है जिससे कि दो चीज़ें हमको मिलती हैं। पहली तो हो गई लिफ्ट, दूसरी हो गई हमारी स्टेबिलिटी।
और इन्हीं दोनों का खेल है हमारी ट्रेन में। इन्हीं दोनों प्रोसेस को या इस मैग्नेटिक लेविटेशन के प्रोसेस को ही हम समझते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एग्जाम्पल ले रखा है, यहाँ पर एक ये मैग्नेटिक मटेरियल ले रखा है, कोई ऐसा मटेरियल जो कि हमारा मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, और एक यहाँ पर एलिमेंट है जिसको कि हम लट्टू कहते हैं या टॉप कहते हैं, ये यहाँ पर रखा है और इन दोनों के बीच में कुछ नहीं बल्कि एयर है, कोई कांटेक्ट नहीं है और ये हवा में स्पिन कर रहा है, रोटेट कर रहा है। कैसे हो सकता है ये पॉसिबल? ये इसी प्रोसेस की वजह से पॉसिबल हो सकता है जिसको कि अब हम पढ़ेंगे, जिस पे कि हमारी magnetic levitation that is maglev train हमारी काम करती है, हवा में तैरती है ऐसी ट्रेन। और अगर हम प्रिसाइजली इसको बोलें तो लेविटेशन का मतलब होता है सस्पेंशन। सस्पेंशन, जैसा कि हमने सस्पेंशन ब्रिज देखे होंगे हावड़ा का या प्रयागराज का, तो सस्पेंड कर रहा है, कोई चीज़ हवा में तैर रही है मैग्नेट की हेल्प से, उसी को हम मैग्नेटिक लेविटेशन कहते हैं। अब दो चीज़ें आती हैं हमारी सबसे पहले तो मैग्नेटिक लेविटेशन को समझने के लिए कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है, जैसे कि हम ट्रेन लेकर के चलेंगे अपने केस में, जिसका कि कुछ मास होगा, किसी कुछ वेट होगा, तो कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा, हर एक ऑब्जेक्ट पर लगता है, ठीक। इसको काउंटर करने के लिए थोड़ा सा तिरछा हो गया, सॉरी, इसको काउंटर करने के लिए एक ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा जो कि होगा हमारा मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फोर्स जो होगा इसको काउंटर करेगा, इसलिए हमारी जो ट्रेन है इस ट्रैक से कुछ ऊंचाई बना करके, कुछ डिस्टेंस बना करके, कुछ हाइट बना करके हवा में तैर रही होगी, इसलिए इसकी स्पीड जो है मैक्सिमम होगी या ज़्यादा से ज़्यादा अटेन कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि फ्रिक्शन यहाँ पर नहीं हो रहा है, जो कि हमारा कन्वेंशनल ट्रेन्स में कुछ व्हील्स लगे होते थे, इसके ऊपर ही हमारी ट्रेन होती थी और ये हमारा ट्रैक होता था। तो यहाँ पर कुछ फ्रिक्शन हमको देखने को मिलता था, फ्रिक्शन होता था क्योंकि दो हमारे ऑब्जेक्ट जो हैं वो कांटेक्ट में आ रहे होते थे, यहाँ पर फ्रिक्शन हो रहा होता था और फ्रिक्शन की वजह से यहाँ पर एनर्जी लॉस काफ़ी ज़्यादा होता था। और ये एफिशिएंट मशीन्स नहीं हैं, एफिशिएंट मशीन्स नहीं हैं, इसलिए यहाँ पर स्पीड भी कम है और साथ ही साथ हमारे लॉसेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं, जो कि यहाँ मैगलेव के केस में अगर हम बात करेंगे, जो हमारी ट्रेन्स हैं जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा कम होंगे। क्यों कम होंगे? क्योंकि यहाँ पर व्हील्स नहीं हैं, ये हवा में डायरेक्टली फ्लोट कर रही हैं, सस्पेंड कर रही हैं, उसी प्रोसेस को हम मैग्नेटिक लेविटेशन कहते हैं। अब इसकी स्पीड अनकंट्रोल्ड भी हो सकती है या बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो स्पीड को अगर हमको थोड़ा सा डिक्रीज़ करना है या और थोड़ा डिक्रीज़ करना है तो हमको फ्रिक्शन देना पड़ेगा, उसके लिए हम व्हील्स भी लगा सकते हैं इसमें, जो कि कुछ फ्रिक्शन हमको प्रोवाइड कर देंगे। तो ये एक अलग एक्सपेरिमेंट हो सकता है इसके साथ, जो कि किया भी जाता है स्पीड को रिड्यूस करने के लिए। अब दो चीज़ें आती हैं हमारी, पहली हमने देख ली लिफ्टिंग। मैग्नेटिक लेविटेशन में पहला लिफ्टिंग है, क्योंकि हमारी अगर ये कोई ट्रेन है, ये हमारा ट्रैक है, इससे इसको लिफ्ट करना होगा ताकि इस फ्रिक्शन को हमें रिमूव किया जा सके और स्पीड को हमको मैक्सिमाइज़ किया जा सके, एफिशिएंट बनाया जा सके मोटर को। तो पहला प्रोसेस हमारा लिफ्टिंग का हो गया और दूसरा प्रोसेस जो है हमारा वो हो गया हमारा स्टेबिलिटी का। स्टेबिलिटी को आगे हम समझते हैं कि स्टेबिलिटी का मतलब क्या होता है। ये हम एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट देखते हैं। पहले हम कार्टून वगैरह देखते थे तो इसमें क्या होता था कि मैग्नेट से खींच रहा होता था यहाँ पर और टीएनटी आ जाता था और एक्सप्लोड होता था और इसका खेल ख़त्म हो जाता था। तो सेम यही प्रोसेस होता है। ये हम यहाँ पर मैग्नेट देख रहे हैं, तो मैग्नेट में हमारा कौन सा प्रोसेस होगा, तो यहाँ पर अगर नॉर्थ पोल है, मैग्नेट में दो पोल हमारे होंगे, यहाँ पर हमने बार मैग्नेट को लिया हुआ है, दो पोल है हमारे, एक नॉर्थ है और दूसरा हमारा साउथ पोल है। अगर ऑपोजिट पोल्स हैं तो यहाँ पर अट्रैक्शन होगा, मीन्स ये इधर और ये इधर आएंगे, दोनों पास में आकर के अट्रैक्ट हो जाएंगे, ये डिस्टेंस हमारी कम होती चली जाएगी। और यहाँ पर जबकि हमने सेम पोल ले रखे हैं सेकंड केस में, यहाँ पर दोनों रिपेल करेंगे, means similar poles they repel each other, और ये जो डिस्टेंस होगी ये मैक्सिमाइज होगी, ये बढ़ती चली जाएगी। यही रिपल्शन और अट्रैक्शन का प्रिंसिपल ही हमारा ट्रेन्स में काम करता है, मैग्नेटिक लेविटेशन में काम करता है। और यही इसको, ये जो रिपल्शन है और ये अट्रैक्शन का जो हमारा फिनोमिनन है, यही इस ट्रेन को हमारा यहाँ पर रिपल्शन हो जाएगा। तो यही जो हमारा फिनोमिनन है, यही फिनोमिनन हमारी ट्रेन को लिफ्ट प्रोवाइड करता है और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, जिससे कि वो लेफ़्ट या राइट ना जा पाए। तो दो चीज़ें जो यहाँ पर हमने देखी उसमें लिफ्ट तो हमने पा लिया था और स्टेबिलिटी जो हमारी थी, स्टेबिलिटी काफ़ी इम्पॉर्टेंट थी। लिफ्ट तो इम्पॉर्टेंट थी ही, हमने पा ली थी। अब स्टेबिलिटी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि हमने देखा है कि अगर हमारा सिमिलर पोल्स के मैग्नेट आमने सामने हमारे रख दिए जाते हैं तो ये रिपल तो होते हैं, बट कोई ज़रूरी नहीं है कि ये सेम डायरेक्शन में रिपल हो। ये इधर भी जा सकते हैं, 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 इधर भी जा सकते हैं। तो किसी भी पोजीशन में, किसी भी डायरेक्शन में ये हमारे फ्लिप कर जाते हैं या स्लाइड कर जाते हैं। तो ये एक स्टेबल प्रोसेस नहीं हो पाया। अब इसको स्टेबल बनाने के लिए हम जो यूज़ करते हैं उसको हम कहते हैं ट्रेन्स के केस में स्पेशली अब हम बात करेंगे तो उसको सर्वो मैकेनिज़्म कहते हैं हम। सर्वो मैकेनिज़्म हमारा एक ऐसा प्रोसेस होता है जो कि हमारा फीडबैक देता है। फीडबैक क्यों ज़रूरी है? जिससे कि हमें पता चल पाए कि हमारी ट्रेन कहीं जिगजैग मोशन में तो नहीं जा रही है, स्टेबली ही मोशन अगर उसका है तो यही चीज़, यही फीडबैक, यही चीज़ बताएगा हमारे इनपुट को कुछ मैकेनिज़्म जो होगा यहाँ पर। तो सर्वो मैकेनिज़्म का काम हो गया हमारी ट्रेन को स्टेबल रखने का। ये किससे मिलता है? डायमैग्नेटिक मटेरियल से हमको मिलता है। डायमैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर हम एक डेडिकेटेड लेक्चर बनाएंगे, उसमें हमको पता चल जाएगा कि डायमैग्नेटिक मटेरियल क्या होते हैं। अभी के लिए बस इतना समझते हैं कि डायमैग्नेटिक मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं हम हम अपने सर्वो मैकेनिज्म को पाने के लिए। अब नेक्स्ट जो चीज़ हम पढ़ेंगे वो ट्रेन के बारे में ही देखेंगे। अब इतनी चीज़ें हमको पता चल गई कि लिफ्ट क्या है, स्टेबिलिटी क्या है, तो अब देखेंगे कि हमारी ट्रेन्स कैसे काम कर रही हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो ऊपर वाला डायग्राम हमारा है, इसमें एक यहाँ पर साउथ पोल दिखा रखा है ट्रेन पर, ये हमारा नॉर्थ पोल दिखा रखा है, ये हमारा ट्रेन है, इस पे दो पोल्स यहाँ पर दिखा रखे हैं। और ये जो सिस्टम है हमारा जो कि थ्रू आउट लेंथ तक जाएगा, जहाँ पर कि हमारी ट्रेन मूव कर रही है, एक पैसेज, एक पैसेज देगा ट्रेन को हमारे मूव करने के लिए। तो ये जो पैसेज हमारा है यही यहाँ पर दिखा रखा है, जिसमें कि हमारे मैग्नेट्स ले रखे हैं, नॉर्थ और साउथ दिखा रखे हैं। इनका काम क्या है? साउथ से साउथ जैसा कि हमने देखा रिपेल किया, रिपेल किया तो इसने ऊपर की तरफ भेजा इस ट्रेन को। सिमिलरली यहाँ पे नॉर्थ टू नॉर्थ रिपेल किया, ऊपर की तरफ भेजा। यहाँ पर जब ये ऊपर की तरफ बढ़ रही है train, at the same time ये वाला नॉर्थ जो गाइड सिस्टम का है, इसको गाइड सिस्टम या गाइडिंग सिस्टम कहते हैं। तो ये जो गाइड सिस्टम का नॉर्थ है, इसने इस साउथ को अट्रैक्ट किया और ट्रेन को और लिफ्ट किया। अब ट्रेन जो इनिशियली पटरियों पर या ट्रैक बोलेंगे, यहाँ पटरियाँ नहीं बोलेंगे, कुछ किसी ट्रैक पर किसी सरफेस पर रखी हुई थी, अब वो इंक्रीज़ हो गई उनकी हाइट, वो लिफ्ट हो गई। अब कुछ ऐसी हाइट इन्होंने मेंटेन कर ली। अगेन स्टेबिलिटी के लिए हमने पढ़ा था सर्वो मैकेनिज्म हमारी काम करेगी और इसको इधर या इधर नहीं जाने देगी और बीच में बांध करके रखेगी। अब वो कई तरीके से हो सकता है। इस पाथ को अगर हम एकदम क्लोज़ कर देंगे तभी भी ट्रेन हमारी इधर उधर नहीं भागेगी। एक मॉड्यूल जैसा बना देंगे, एक हम कैप्सूल जैसा बना देंगे तो ट्रेन नहीं भागेगी। ये कुछ मैकेनिकल अरेंजमेंट्स होते हैं, इलेक्ट्रिकल अरेंजमेंट करते हैं हम, उसी को हम सर्वो मैकेनिज्म कहते हैं।
फीडबैक की हेल्प से हम, इलेक्ट्रिकल सिस्टम की हेल्प से हम इस ट्रेन को दाएँ बाएँ ना मूव करे, एक स्टेबल डायरेक्शन में बढ़ती रहे, वो चीज़ प्रोवाइड करते हैं। अब ये दूसरा डायग्राम है, यहाँ पर वही चीज़ हम देख सकते हैं कि जो ये ट्रेन के नॉर्थ पोल हैं, इससे ये नॉर्थ पोल रिपेल हुआ और ये साउथ से अट्रैक्ट हुआ, सिमिलरली यहाँ से रिपेल हुआ, ये अट्रैक्ट हुआ और ट्रेन का कुछ पोजीशन हमारा डायरेक्शन कुछ इस डायरेक्शन में बढ़ने लग गई। यही सिमिलर प्रोसेस होता है जिसमें कि हमारा लिफ्ट और स्टेबिलिटी दोनों ही हमको देखने को मिलती हैं और हमारी ट्रेन का मोशन होता है। अब स्पीड क्यों ज़्यादा मिल जाती है? क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पे फ्रिक्शन नहीं है। इसका शेप हमने इनिशियली देखा था कुछ ऐसा एरोडायनेमिक सा शेप हमको देखने को मिला था, ये तो बहुत गंदा सा बना दिया है। एरोडायनेमिक सा शेप हमको देखने को मिला था, इसकी नोज़ काफ़ी ज़्यादा लंबी थी और नोज़ लंबी थी तो ये विंड ब्लास्ट को भी कट कर रहा था और इस एयर फ्रिक्शन को रिड्यूस करके स्पीड को और मैक्सिमाइज़ कर रहा था। और 603 किलोमीटर पर आवर की जो स्पीड दिखाई गई है, ये स्पीड कुछ नहीं है इसके सामने। It can even go to 6400 kilometre per hour. अगर एक वैक्यूम में चलाया जाता है इसको, एक बंद एरिया में चलाया जाता है इसको, जहाँ पर कि कोई भी एयर फ्रिक्शन नहीं है, तो स्पीड 6400 किलोमीटर प्रति घंटे तक की हो सकती है। It means अगर आपको इंडिया के एक कोने से दूसरे कोने पर जाना है तो हार्डली आपको आधे घंटे लगेंगे या उससे भी कम लगेगा। सोच सकते हैं हम, फ़्लाइट तक से इतना टाइम लगता है और इससे कितना कम टाइम लगेगा। सबसोनिक सुपरसोनिक स्पीड पर हम इससे ट्रैवल कर सकते हैं। हालांकि अब इससे कुछ दिक्कतें ये आती हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये जो मैग्नेट्स हम यहाँ पर देख रहे हैं, साउथ नॉर्थ साउथ नॉर्थ, ये कैसे मिल रहे हैं हमको? तो यहाँ पर दो तीन तरीके की चीज़ें हम इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला तो हम परमानेंट मैग्नेट यूज़ कर सकते हैं। दूसरा हम डायमैग्नेटिक मटेरियल की बात बोले थे, जैसे डायमैग्नेटिक यूज़ कर सकते हैं। तीसरा सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि काफ़ी लो टेम्परेचर पर रखे जाते हैं या उनका सिस्टम काफ़ी लो टेम्परेचर पर मेंटेन किया जाता है। तो ये भी तरीका है इनको बनाने का। या फिर हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की हेल्प कर ले सकते हैं, जो कि हम यहाँ पर यूज़ करते हैं अपने सिस्टम्स में। इलेक्ट्रोमैग्नेट्स कैसे बनते हैं हमारे? थ्री फेज़ की supply, again electrical engineering comes into place. Three phase की सप्लाई हमने यहाँ पर दी और कुछ रोटेटिंग मैग्नेट्स, कुछ पल्सेटिंग मैग्नेट्स, कुछ ऑल्टरनेटिंग मैग्नेट्स यहाँ पे हमने प्रोड्यूस किए, कभी साउथ कभी नॉर्थ, कभी साउथ कभी नॉर्थ, सिमिलरली दोनों साइड पर, जिसकी हेल्प से यहाँ पर हमने एक मोशन ट्रेन को एक लिफ्ट के साथ एक स्टेबिलिटी प्रोवाइड की और हमारी ट्रेन ने मोशन करना स्टार्ट कर दिया। ये अब यहाँ पर हम एक और डायग्राम देख सकते हैं, यहाँ पर दिखाया गया है, ये जो पोर्शन दिखाया गया है ये गाइड सिस्टम, ये वाला गाइड सिस्टम, सॉरी ये हमारा गाइड सिस्टम है, पेन से बताते हैं। तो ये हमारा जो है ये गाइड सिस्टम है जो कि ट्रेन से अलग है।
और यहाँ पर कुछ मैग्नेट्स दे रखे हैं और यहाँ पर भी कुछ मैग्नेट्स दे रखे हैं। ये मैग्नेट्स कैसे हमने बनाए थे? अगेन थ्री फेज सप्लाई की हेल्प से हमने बनाए थे। ये मैग्नेट्स हमारे, ये वाला और ये वाला जो हमारा मैग्नेट है, और ये वाले भी दो हमारे इधर दिखा रखे हैं, इधर दिखा रखे हैं। ये जो मैग्नेट्स हैं ये हमारी ट्रेन के मैग्नेट्स हैं, जो कि हम डायामैग्नेटिक मटेरियल यूज़ करते हैं और डायामैग्नेटिक मटेरियल की हेल्प से ये मैग्नेट हम प्रोड्यूस करते हैं। अब क्या होता है कि ये वाला जो नीचे वाला मैग्नेट है इसने इसको लिफ्ट दिया और ये जो गाइडिंग मैग्नेट्स हैं जो साइड में लगा रखे हैं, इन्होंने इसको मोशन प्रोवाइड किया, तो हमारी ट्रेन ने कुछ मूव करना स्टार्ट हो दिया, जो कि यहाँ पर दिखा रखा है कि ये एक सिस्टम हमारा ट्रेन का है और ये गाइडिंग सिस्टम है और ये ट्रेन का हमारा मोशन दिखा रखा है। कुछ इस तरीके से हमारी ट्रेन मूव करती है। So this is all about maglev trains. I hope आपको समझ में आया होगा। और भी डिटेल में इसको पढ़ा जा सकता है, बट हमें इतना ही जानने की ज़रूरत है। अगर आपको लगे कि डिटेल में इसको और सीखना है और इसके बारे में जानना है तो कई तरीके की मैगलेव ट्रेन्स होती हैं या क्या-क्या रिसर्चेज अभी तक हुई हैं। इंडिया में भी कुछ ऐसे प्रपोज प्रोजेक्ट्स हैं जो कि दिल्ली या फिर मुंबई वगैरह में आने वाले हैं, तो उनके बारे में भी हम देखेंगे।